नमस्कार दोस्तों, कहानियों की श्रृंखला में आज सुनेंगे सुभद्रा कुमारी चौहान जी की कहानी बिआहा। लेकिन उससे पहले मेरा आपसे विनम्र अनुरोध है कि अगर आपको मेरी कहानियाँ अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। आज सुनिए बिआहा। जबलपुर से आजमगढ़ ड्योढ़े दर्जे का जनाना डब्बा और पूरे डब्बे में अकेली मैं। डाक गाड़ी हवा में उड़ती चली जा रही थी और मेरे दिमाग में रह रहकर एक ही बात चक्कर काट रही थी कि जब जब मैं बच्ची को लेकर चलती हूँ, डब्बे में तिल रखने की जगह नहीं होती, और आज जब मैं बिल्कुल अकेली हूँ तो डब्बे भर में यात्रा करने वाली एक भी स्त्री नहीं। साथ में ना तो कोई पुस्तक थी और ना अखबार। मुझे अकेलापन अखरने लगा। बच्ची साथ होती तो वह इस बेंच से उस बेंच, इस खिड़की से उस खिड़की, डब्बे भर में दौड़ लगाती और उसे संभाल रखने में मैं इतनी व्यस्त रहती कि ना तो पुस्तक का ही अभाव खटकता और ना किसी सहयात्री का। जबलपुर से चलकर गाड़ी कटनी में रुकी। दूसरे डिब्बे में कई यात्री चढ़े और कई उतरे, पर इस जनाने इंटर में कोई परिवर्तन न हुआ। मैं जबलपुर से जैसे अकेली चली थी वैसे ही कटनी से भी चली। डाक गाड़ी फिर हवा से बातें करने लगी। सतना आया, ट्रेन की गति कुछ धीमी पड़ी और मैं उठकर खिड़की के पास बैठ गई। देखा एक छोटा सा बच्चा, लड़की या लड़का, प्लेटफॉर्म पर दौड़ा चला आ रहा है। उसके हाथों में एक छोटी सी पीतल की थाली थी। थाली में एक छोटी सी कटोरी, एक गिलास, सबको आरती उतारने की मुद्रा में पकड़े वह दौड़ रहा था। ट्रेन रुकी और वह बच्चा भी रुक गया, ठीक मेरे डिब्बे के सामने। तभी मैंने देखा कि एक कांस्टेबल और दो तीन स्टेशन के कर्मचारी आपस में उस बच्चे के विषय में कुछ कह रहे हैं। बच्चा उन्हीं के पास खड़ा था। जाने क्या सोच विचार कर वह कांस्टेबल बच्चे को लाया और दरवाज़ा खोलकर डब्बे में बिठा दिया। बच्चे को बैठलाने के बाद वह मुझसे विनय भरे स्वर में बोला, बहन आप जरा इस लड़की को इलाहाबाद में उतार देना। आज कई दिनों से यह हर गाड़ी पर दौड़ती आती है और कहती है कि इलाहाबाद जाऊंगी। मैंने पूछा, पर यह बच्ची है किसकी? यह तो मैं भी नहीं जानता, कांस्टेबल ने कहा, पर इसे इलाहाबाद जाना जरूरी है। कई दिनों से कह रही है और गाड़ी के पास दौड़कर आती है। मैं और कुछ पूछूं कि सीटी हो गई और ट्रेन चल पड़ी। मैंने सोचा कि यह भी एक मुसीबत ही है। ट्रेन इलाहाबाद ग्यारह बजे के करीब पहुंचती है। आज एक घंटे पीछे जा रही है तो बारह के पहले क्या पहुंचेगी? और इलाहाबाद पहुंचते पहुंचते यह सो गई तो क्या इसे कोई लेने आएगा? कोई ना आया तो इसे किसे सौंपूंगी?
एक ही साथ बहुत से प्रश्न मेरे मन में उठे, पर ट्रेन चल चुकी थी और मेरे प्रश्नों का उत्तर देने वाला कोई न था। अब मैंने मुड़कर उस बच्ची की ओर देखा। वह बेंच पर न बैठकर नीचे एक कोने में सिमट कर बैठी थी। सामने थाली थी और थाली में वही कटोरी और गिलास। देखने में पाँच छः साल से अधिक की न जान पड़ती थी। मुमकिन है कि इससे कुछ ज़्यादा भी हो, पर थी बिल्कुल ही बच्ची। कमर से नीचे आधी जांघ तक एक मटमैला सा कपड़ा लपेटे थी और कपड़ों के नाम से कुछ भी नहीं था। सिर के बाल लड़कों की तरह मशीन से कटे हुए थे। चेहरे पर विषाद की गहरी छाप थी और आंखों में एक प्रकार की करुणा मिश्रित गंभीरता। मानो इस छोटे से जीवन में ही उन आंखों ने इतना कुछ देख लिया है कि अब कुछ देखना शेष नहीं रह गया। बच्चे स्वभाव से ही चंचल होते हैं, पर इस बच्ची की चंचलता जैसे उसके दुखों के भार से दब सी गई थी। मेरी बच्ची और इस बच्ची में कितना अंतर था। यह गढ़ी हुई मूर्ति की तरह शांत और स्थिर बैठी थी। डाक गाड़ी उसी पूर्ण वेग के साथ दौड़ रही थी। पेड़, नदी, नाले, झाड़ियाँ, हरे भरे खेत, मैदान और पहाड़ सभी विपरीत दिशा में भागते हुए दिखाई देते थे, पर वह एक तपस्वी की तरह शांत और मौन बैठी थी। मैं उठकर उसके पास गई, उसके करीब ही बैठकर पूछा, तुम्हारा नाम क्या है? राम प्यारी। मेरी तरफ बिना देखे ही उसने जवाब दिया। और तुम जा कहाँ रही हो? इलाहाबाद। फिर वही संक्षिप्त सा उत्तर मिला। इलाहाबाद? इलाहाबाद में किसके पास जाओगी? मैंने फिर पूछा। पर इस बार सिर मेरी तरफ उठाकर देखते हुए उसने कहा, अपने Biaahaa के पास जाइत लाग है। कितने आश्वासन और विश्वास के साथ उसने कहा, Biaahaa के पास। तो इसकी शादी भी हो चुकी। इतनी कम उम्र और बिल्कुल अकेली। मैंने फिर पूछा, तुम्हारे माँ बाप कहाँ हैं? मरी गए। उसी विकार रहित स्वर में उत्तर मिला। मरे कितने दिन हुए? और भी तुम्हारा कोई है? ढेर दिन भा अस्पताल में बीमार रहिन और हुआ ही मर गएन। हमार Biaahaa इलाहाबाद में है। और यह कटोरी थाली गिलास कहाँ से लाई हो? अपने घर से लायन है। Biaahaa के जाइत लाग हैं, उन्हीं के घरे ले जाबे। आह, मैंने सोचा, यह बेचारी बच्ची जिसके माँ बाप के मरने पर Biaahaa ने एक बार खोज खबर तक न ली, उसी बियाहे को स्वयं पैतृक संपत्ति लेकर खोजने निकली है। कितने आश्वासन और विश्वास के साथ जा रही है। मैंने फिर पूछा, इलाहाबाद में तुम्हारा Biaahaa कहाँ रहता है?
उसने फिर वही सादा सा उत्तर दिया, हुई इलाहाबाद में रहत है। अब और क्या पूछती, वह तो इलाहाबाद को भी अपने गांव सरीखा समझती थी, जहां इने गिने दस पांच घर होंगे और तुरंत ही नहीं तो घंटे आध घंटे में बियाहे का घर खोज लेगी। मैंने फिर पूछा, इसके पहले भी कभी बियाहे के घर गई थी? उसने आश्चर्य मिश्रित कातरता के साथ मेरी ओर देखा, फिर बोली, चलाओ भय बिना बियाह के घरे को नहीं जात, तो हम कैसन के जाइत। अब इसके आगे प्रश्न करना अत्याचार होता। इस अदम्य और अटल विश्वास पर आघात करने का मुझे साहस न हुआ। गाड़ी उसी तेजी के साथ चली जा रही थी। ठंडी हवा तीर की तरह भीतर आकर शरीर को कपाने लगी। मैंने अपनी लंबी बाह का ब्लाउज निकालकर पहना और शॉल ओढ़ ली और उसी समय मेरी दृष्टि उस राम प्यारी पर पड़ी जो कमर तक का छोटा सा कपड़ा पहने खुली बैठी थी, पत्थर की प्रतिमा की तरह, जिसे सर्दी गर्मी सब समान है। मैंने सोचा, क्या इसे सर्दी न लग रही होगी? मेरी बच्ची साथ होती तो उसका कोई कपड़ा इसे पहनने को दे देती। अब इसे दूं भी तो क्या दूं? मेरे शरीर पर ब्लाउज और शॉल मुझे काटने से लगे। मैं केवल दो दिनों के लिए जा रही थी, इसलिए कपड़े भी इन्हें गिने थे। अंत में बहुत सोच विचार के बाद मैंने तय किया कि बिछाने की चादर के बिना मेरा काम चल सकता है और उसे निकालकर मैंने उस बच्ची को अच्छी तरह से उड़ा दिया। वह कुछ बोली नहीं, विस्मय के साथ मेरी ओर देखती भर रही। शाम बढ़ चुकी थी, कुछ भूख सी मालूम होने लगी। अब खाना भी हम दोनों ने एक साथ खाया। मैंने एक अपूर्व संतोष का अनुभव किया, ऐसा संतोष जिसमें एक आभार छिपा था। इस लड़की ने मेरे मातृत्व को क्रियाशील होने का अवसर दिया। खाना खाने के बाद कुछ देर के लिए लेट जाने की आदत है और मैं लेट गई, कुछ उनींदी सी। इतने में गाड़ी फिर रुकी। यह मानिकपुर था। चित्रकूट दर्शन करके लौटने वाली स्त्रियों का एक झुंड एक साथ ही डब्बे में भर गया। मैंने पैर समेटकर दो स्त्रियों को बैठने की जगह पैताने कर दी, पर उठी नहीं, लेटी रही। पहले तो वह आपस में ही बातचीत करती रहीं, फिर उनका ध्यान उस लड़की की ओर गया और पूछताछ शुरू हो गई। मेरे पास बैठने वाली ने मुझसे पूछा, क्यों बहन जी, यह बच्ची आपके साथ जा रही है? और मैं नहीं कह के फिर सो गई। अब सीधे उसी से प्रश्न होने लगे। क्या पूछा गया मैं सब तो नहीं सुन सकी, पर राम प्यारी को यह कहते सुना, इलाहाबाद अपने बियाहा के पास जाइत लाग हैं, और फिर उन स्त्रियों की हंसी सुनी। मुझे फिर नींद आ चली थी, मैं सो गई।
थोड़ी देर बाद बहुत शोरगुल सुनकर मैं उठ बैठी। देखा तो सामने ही पटिए पर बड़े बड़े अक्षरों से लिखा था, इलाहाबाद जंक्शन। सजग होकर मैंने उस कोने की ओर देखा जहाँ राम प्यारी बैठी थी, पर वह वहाँ नहीं थी। मेरी चादर समेटकर मेरे पैताने रखकर राम प्यारी अपने ब्याहे को ढूँढने चली गई। सामने प्लेटफॉर्म पर जहाँ चित्रकूट के दर्शन का पुण्य लाभ करके लौटने वाली स्त्रियों का समूह खड़ा था, जिनसे बिना टिकट के यात्रा करने के कारण टिकट जांचने वाली महिला डबल किराए के लिए उलझ रही थी। मैंने देखा राम प्यारी कटोरी, गिलास और थाली को आरती की मुद्रा में पकड़े खड़ी है। उन स्त्रियों के साथ वह भी रोक ली गई थी। उन स्त्रियों के यह कहने पर कि वह लड़की उनके साथ नहीं है, टिकट जांचने वाली महिला ने राम प्यारी से पूछा, छोकरी तो कहाँ जाएगी, कहाँ से आई है? और राम प्यारी का उत्तर था, घर ते आइत लाग हैं, अपने Biaahaa के घर जाब। और वह आगे बढ़ गई। मैं देखती रह गई। जंक्शन का कोलाहल उसी प्रकार हो रहा था, पर मेरे कानों में राम प्यारी का स्वर Biaahaa के घर ही गूंज रहा था। क्या वह राम प्यारी का ही स्वर था? वह छोटी सी बच्ची क्या जाने बियाहे को। ऐसा लगा कि युग युग से कोई अज्ञात वाणी, जिसे सीता और सावित्री कहते हैं, उस बच्ची के कंठ से प्रतिध्वनित हो रही थी। मैं सोच रही थी कि मैं सांसारिक बंधनों से और अभी तो आजमगढ़ के कवि सम्मेलन से न बंधी होती तो राम प्यारी के पीछे पीछे जाती, देखती वह अपने Biaahaa को कैसे खोजती है। आह, यह अन्वेषण कितना सुंदर होता। पर अब तो रह रहकर एक ही प्रश्न उठ रहा था, जो अभी भी अनुत्तरित ही है, उसका Biaahaa उसे मिला भी या नहीं? तो ये थी कहानी। कहानी आपको कैसी लगी कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं।